कमीशन उत्तर प्रदेश ने जो है नोटिफिकेशन 2023 के PCS के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन का नोटिफिकेशन जो है जारी हुआ है और इसमें जो सबसे ज़्यादा आपकी जिज्ञासा है, उत्सुकता है, वो किस तरीके से मेंस का पेपर होगा और जो कि जी अभी चेंजेस लाए गए हैं, ऑप्शनल को हटाया गया है और उसकी जगह पर क्या लाया गया है, पेपर फाइव और फिफ्थ और सिक्स को इंक्लूड किया गया और इनका सिलेबस किस तरीके का होगा ये आपको मैं दिखाता हूँ क्या नोटिफिकेशन में कहा गया है। बाकी सारी बातें डिटेल में आपसे चर्चा करेंगे इसके ऊपर, लेकिन आप इसको ज़रा देख लें कि ये क्या उन्होंने इसके बारे में बताया है। ये कहा गया है कि जीएस का जो पेपर एक से छः तक का पाठ्यक्रम है उसके लिए उन्होंने ये कहा है कि सामान्य अध्ययन एक दो तीन चार का पाठ्यक्रम एज इट इज़ रहेगा, उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा। लेकिन इसी के साथ साथ उन्होंने ये भी लगाया उत्तर प्रदेश के संबंधित विषयों को छोड़कर। इसका अर्थ ये हुआ कि जो जीएस पेपर एक, जीएस पेपर दो, जीएस पेपर तीन और जीएस पेपर चार में उत्तर प्रदेश से जुड़े हुए जो प्रश्न आते रहे हैं अभी तक, संभवतः अब उनको वहाँ से रिमूव किया जाएगा। और इस तरीके से जो हमारा स्टेटिक जीएस का जो ट्रेडिशनल का पार्ट है, स्टेट यूपी को हटा करके वहाँ पर उनके प्रश्नों की संख्या बढ़ने जा रही है। एक चीज़। दूसरी चीज़, जो हमारा सेकंड पेपर यानी जो पेपर ऐड किए गए हैं जीएस पेपर फाइव और जीएस पेपर सिक्स, वो जो है उसमें उत्तर प्रदेश विषयक विस्तृत और व्यापक पाठ्यक्रम इसमें इंक्लूड किया जाएगा। तो एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि Uttar Pradesh one of the most important factor to decide your selection in PCS examination. और अब आप अगर आउटसाइडर हैं, उत्तर प्रदेश से आपको पास डोमिसाइल नहीं है, तो निश्चित रूप से आपके लिए उत्तर प्रदेश PCS में आप चयन प्राप्त करना जो बाहर के लोग हैं उनके लिए एक मुश्किल काम हो जाएगा, क्योंकि बहुत ही डिटेल एक और व्यापक कॉम्प्रिहेंसिव एवं डिटेल इस शब्द का प्रयोग किया गया है। तो आप इस तरीके से इसको देख सकते हैं और यही अब तक की जो सबसे बड़ी अपडेट है। अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो जो वैकेंसीज़ है वो वैकेंसीज़ 176 वैकेंसीज़ के लिए उन्होंने नोटिफिकेशन को जो है जारी किया है। और साथ ही साथ इसमें कुछ चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। फॉर एग्जांपल जैसे कि अभी डेट की बात की जाएगी तो तीन तारीख से जो है इसका ऑनलाइन कमेंसमेंट हो जाएगा एप्लीकेशन के लिए। फिर बैंक में फ़ीस जमा करने के लिए तीन मार्च तक है और फॉर्म को फाइनली जो है सबमिट करने के लिए छः अप्रैल तक का टाइम दे रखा है। और जो फीस जमा करने के लिए है वो, सॉरी मैंने मार्च बोल दिया है, वो अप्रैल तक है, दो अप्रैल तक। फिर इसी के साथ साथ अगर इसमें देखा जाए फीस तो आपको ट्रेडिशनली मालूम है, ये सारी चीज़ें। वैकेंसीज जो है 173 हैं, अभी इसमें टोटल बढ़ेंगी आगे संभावना है, लेकिन अभी आपको 173 मान के चलना है। और जो पद वगैरह दे रखे हैं ये तो ट्रेडिशनली आपको मालूम ही है। आ, साथ ही साथ एक इसमें आपको इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना है कि लॉ ऑफिसर के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे तो उसके लिए आपके पास बैचलर डिग्री लॉ के साथ साथ आपके पास बार काउंसिल का रजिस्ट्रेशन होना चाहिए या एफिलिएशन होना चाहिए बार एसोसिएशन से, और साथ ही साथ टू इयर्स की जो है इसमें प्रैक्टिस भी सर्टिफिकेट भी इशू होना चाहिए जो कि बार एसोसिएशन का होना चाहिए। फिर आ, ये स्पेसिफिक इन क्वालिफिकेशन हैं, स्पेसिफिक पोस्ट के लिए ये सारी चीज़ें आपके लिए क्लियर हैं। ओ एम आर शीट, ये सारी बेसिक इन्फॉर्मेशन है। अगर हम सेकंड पेपर प्रीलिम्स की बात करें सी सेट की, तो उसमें तैंतीस परसेंट आपको जो है क्वालिफाइंग रखना है। जो लोग पूर्व में परीक्षाएं दे रहे हैं उन्हें इन सब चीज़ों का अनुभव है। एक डिटेल में नए जो एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए लेकर के आऊँगा। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। उत्तर प्रदेश एस सी एस टी के लिए जो जाति प्रमाण है, प्रमाण पत्र है, और फिर इसी तरीके से उत्तर प्रदेश के जो ओ बी सी वर्ग के लिए है, ई डब्ल्यू एस के लिए जो प्रमाण पत्र का प्रारूप है, ये आप देख सकते हैं। और ई डब्ल्यू एस में एक अपना सेल्फ डिक्लेरेशन भी देना होता है, उसका भी ये प्रारूप दे रखा है, तो आप इसको स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। और इसी तरीके का आपके पास होना चाहिए। और ये मैंने पेपर बताया है कि ये कन्वेंशनल टाइप के होंगे, यानी जीएस पेपर फिफ्थ और जीएस पेपर सिक्स जो है वो कन्वेंशनल होगा और 200 मार्क्स ईच होंगे। ये चीज़ें आपको इंपॉर्टेंट रखने दिमाग में रखनी है। और साथ ही साथ अगर हम प्रीलिम्स में इंग्लिश के सिलेबस की बात करें तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ज़रा एक बार आप ध्यान ले लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ताकि जो हमारा सी सेट का पेपर रहता है उसमें जो समस्याएँ आ जाती हैं उसमें आप काफ़ी हद तक इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं अगर ये सिलेबस आप अपने टेबल के सामने लगा के रखते हैं। Thank you so much.